Hello दोस्तों, मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरीके से MS Office LTSC Professional Plus 2021 volume licence के साथ में आप लोग सेटअप फाइल कैसे download करेंगे और किस तरीके से कस्टमाइज करेंगे और किस तरीके से इंस्टॉल करना है वो सब बताऊंगा मैं। अगर आपको ये फ्री में MS Office चाहिए तो आप लोग वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। अगर आपके पास लाइसेंस की है, product की है आपके पास, तो आप लोग ये वीडियो देखेंगे। आपके पास product की तो है लेकिन आपके पास सेटअप फाइल नहीं है, इंस्टॉल कैसे करें वो नहीं पता है। तो सबसे पहले आप ब्राउज़र में यहाँ पे टाइप करेंगे config.office.com और फिर उसके बाद ये Microsoft 365 admin centre open हो जाएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा आपको। आपको सबसे पहले यहाँ पे एक ही ऑप्शन यूज करना है, क्रिएट न्यू configuration file करेंगे हम लोग। यहाँ पे आपको आर्किटेक्चर अपना यूज करना है। आजकल 64 बिट चल रहा है तो 64 बिट ही सेलेक्ट कर लेंगे। और फिर उसके बाद यहाँ पे ऑफिस जो है वो अपना करना है। मैं प्रोफेशनल प्लस 2021 बताने वाला हूँ इंस्टॉल करके। तो ये देखिए, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, बाकी कुछ भी सेलेक्ट नहीं करना है। ये देखिए, अगर आपके पास इसका लाइसेंस है तो आप सिर्फ इसको सेलेक्ट करेंगे और बाकी कुछ भी नहीं करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट करना है। उसके बाद से कुछ भी नहीं करना, नेक्स्ट करना है। और फिर उसके बाद लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाता है। लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना है, कौन से लैंग्वेज में चाहते हैं आप। तो मैं यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करूँगा English United State select कर लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे फिर से नेक्स्ट करना है। अगर एडिशनल चाहिए आपको लैंग्वेज तो एडिशनल कर सकते हैं। नेक्स्ट कर दे। इंस्टॉलेशन के टाइम पे यहाँ पे भी सेम सेम रहने देंगे। और फिर उसके बाद नेक्स्ट करना है। यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद अपग्रेड ऑप्शन पे आ जाता है। यहाँ पे एक इशू आता है कि अगर ये ऑप्शन आप डिसेबल नहीं करते हैं, ये ऑप्शन जो आप मैं डिसेबल कर रहा हूँ, ये ऑप्शन डिसेबल नहीं करेंगे तो इसमें से बीजी होगा, MS Office होगा, शेयर पॉइंट होगा, कुछ भी होगा। अगर आपके PC में, लैपटॉप में पहले से इंस्टॉल्ड है तो ये अनइंस्टॉल्ड हो जाएगा अगर इसको आप डिसलेक्ट नहीं करते हैं तो इसके लिए आप लोग इसको डिसेबल कर देंगे। पहला ऑप्शन जो इसका मिला था वो डिसेबल कर देंगे तो भी चलेगा। उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग को मिल जाता है लाइसेंस की एंटर करने का, लेकिन बाद में लाइसेंस की एंटर करेंगे हम लोग, इसके लिए हमने ऐसे छोड़ दिया और इसको भी नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन देना है तो इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, बाकी मैं ब्लैंक छोड़ रहा हूँ, इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, एप्लीकेशन प्रेफरेंस करके आया तो ये भी कुछ भी नहीं है, ऐसा ही नेक्स्ट कर देंगे या स्क्रॉल करके एकदम नीचे आ जाएंगे। साइड से स्क्रॉल करेंगे तो आ जाएगा, नहीं तो ज़्यादा स्क्रॉल करना पड़ेगा आपको। और फिर उसके बाद फिनिश ऑप्शन आएगा, फिनिश का ऑप्शन आएगा। ये देखिए यहाँ से स्क्रॉल अगर करता हूँ तो भी नहीं आया, अभी यहाँ से स्क्रॉल करने का, और ये फिनिश का ऑप्शन मिल गया अपने को, फिनिश कर देने हैं, फिनिश कर देना है आपको। अब फिनिश पे क्लिक करेंगे और उसके बाद मैं दिखाता हूँ आप ये कस्टमाइज किस तरीके का हुआ। सिर्फ मैंने लैंग्वेज सेलेक्ट किया, ऑफिस सूट सेलेक्ट किया, कौन सा हम इंस्टॉल करना चाहते हैं, और फिर उसके बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद ऐसा कुछ ऑप्शन आया तो ऑफिस ओपन XML format ऐसा करके सेलेक्ट करेंगे और I accept the licence terms, और फिर उसके बाद एक्सपोर्ट कर लेंगे। एक्सपोर्ट करने के बाद आपको एक फाइल डाउनलोड होगी कॉन्फ़िगरेशन नाम की, configuration.xml। इसकी मदद से हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको XML के बारे में अगर पता होता तो आप लोग जो आप लोग को वहाँ से ऑफिस deployment tool से आप लोग को XML file मिलती है, वहाँ से आप लोग भी कर सकते हैं। ये मैं एकदम आसान तरीका बता रहा हूँ, जिस तरीके से आप लोग डबल क्लिक करेंगे और इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके का कुछ मैं कस्टमाइज़ करके ये प्रो प्लस प्रोफेशनल प्लस का सेटअप फाइल बना रहा हूँ। और डेस्कटॉप पे मैंने एक फोल्डर बनाया, फोल्डर का नाम जो भी देना है दे देंगे, कॉन्फ़िगरेशन उसमें ही टाइप कर देंगे। दूसरे नंबर पे क्या करना है, MS office deployment tool download type करेंगे ब्राउज़र पे। उसके बाद जो भी ऑप्शन मिल जाता है मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ये तो आप लोग को मिल ही जाएगा अगर आप इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहे हैं तो। इसमें से हम लोग को सारी फाइलें की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, ये ऑफिस deployment tool download करना है, डाउनलोड हो जाएगा। इसमें हमको क्या XML file मिलता है और एक EXE file मिलता है जिसकी मदद से इंस्टॉल कर सकते हैं। ये देखिए ये फाइल है, इसको भी मैं कॉपी करके वहीं पे रख ले रहा हूँ।
कॉपी करके इसको भी यहीं पे रख दिया मैंने। अब अगर इसको हम लोग रन करते हैं, ओपन करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं अगर, तो इसमें वैसे कुछ XML file create होगा और एक EXE file. तो अब जिस तरीके से अगर आपके पास 7 zip है तो और अच्छा है, एक्सट्रैक्ट भी कर सकते हो। ओपन करेंगे, यहाँ पे येस या नो का ऑप्शन आया होगा तो येस कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे देखेंगे कि आपका पाथ पूछ रहा है कहाँ पे आप इसको एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, तो मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट करूँगा और डेस्कटॉप के बाद जो मैंने प्रो प्लस 2021 का फोल्डर बनाया था उसको सेलेक्ट करके ओके कर देंगे। आप जो भी फोल्डर बनाए होंगे, ये देखिए मेरा इधर ही एक्सट्रैक्ट हो गया है। बाकी सब 64, 86, इंटरप्राइज इंटरप्राइज ऐसा करके XML में है, लेकिन कॉन्फ़िगरेशन जो मैंने एक डाउनलोड किया था वो है ऐसे ही। तो जो भी इसके थ्रू हमको जो मिला है XML file उसको डिलीट कर देंगे, क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन जो हमने कस्टमाइज़ किया है सिर्फ उसकी ज़रूरत है। आप अभी कॉन्फ़िगरेशन XML file को भी ऐसे रख सकते हैं। ये देखिए, आप इस तरीके का एडिट भी कर सकते हैं अगर कस्टमाइज आपका प्रॉपर तरीके से नहीं हो रहा है तो इस तरीके से आप टाइप भी कर सकते हैं। आप इसमें वैसे अपने को एक फाइल की और ज़रूरत पड़ेगी और आसान बनाने के लिए, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे और आसान बनाना है तो एक बैच फाइल क्रिएट करना पड़ेगा, जो कि बैच फाइल पर डबल क्लिक करेंगे या ओपन कर देंगे अगर, तो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाता है। तो उसके लिए हम लोग को एक कमांड की ज़रूरत पड़ेगी। कमांड यहाँ पे टाइप करेंगे ब्राउज़र पे ऑफिस डिप्लॉय IT pros करके अगर आप टाइप करते हैं तो वो कमांड मिल जाएगा आपको, या आप लोग ऑफलाइन इंस्टॉलर EXE file आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं, या आप लोग ऑनलाइन ही कर सकते हैं। ये देखिए, कोई भी 21 हो या 2019 हो, सबके लिए कमांड सेम है। तो यहाँ पे और नीचे आ जाएंगे, स्क्रॉल करके और नीचे आएंगे तो यहाँ पे अपने को दो कमांड मिलता है, एक तो डाउनलोड करने के लिए और एक मिल जाता है ऑनलाइन डाउनलोड होगा और इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो मैं वही आपको बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से इसको रन कर सकते हैं। ये देखिए, ये जो कमांड है वो डाउनलोड करने के लिए ऑफलाइन इंस्टॉलर, और ये जो है कॉन्फ़िगर, इसको हम लोग कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पे एक न्यू TXT file open करेंगे और उसमें जाके इसको पेस्ट करेंगे। ये जो कमांड है, कमांड जो हमने कॉपी किया वहाँ पे, उसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे TXT में। आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हैं, अगर कुछ भी नाम नहीं देना है, जो नाम है वो नाम रहेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
इंस्टॉल। ये देखिए यहाँ पे अगर सोचेंगे कि यहाँ पे install.bat कर देंगे तो बैच फाइल क्रिएट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है, ये नहीं हो पाएगा। ओके, तो इसके लिए अभी जब भी मैं बताऊंगा जिस तरीके का उसी तरीके का आपको करना है। तो यहाँ पे वो जो कमांड था वो कमांड को यहाँ पे पेस्ट करेंगे और एक थोड़ा सा चेंजेस इसमें करेंगे, setup.exe type करेंगे यहाँ पे setup.exe। और फिर उसके बाद जैसे बैच फाइल बनाना था हमको, तो इसको क्या करेंगे, फाइल पर क्लिक करके सेव एज करेंगे। सेव एज करने के बाद अभी यहाँ पे इसको एक्सटेंशन देंगे BAT का। ये देखिए इसी पाथ पे हो रहा है, आपका सेव हो जाएगा। TXT file था पहले, यहाँ पे .bat type करेंगे और यहाँ पे जो सेव एज टाइप है वहाँ पे ऑल फाइल्स कर देंगे और यहाँ पे install.bat आप जो भी नाम देंगे चलेगा, लेकिन यहाँ पे आने के बाद BAT देंगे और सेव कर देंगे। यहाँ पे देखेंगे ये सेटिंग के जैसा कुछ, रिंग के जैसा कुछ आ गया, जैसा कि बैच फाइल होता है। देखिए विंडोज बैच फाइल है ये। तो अभी अपने को तीन फाइल इसमें ज़रूरत है, जो सेटअप EXE है और कॉन्फ़िगरेशन है। ये देखिए एडिट मैंने किया तो इस तरीके का है। ओके, आप इसमें से अब डबल क्लिक करेंगे या ओपन कर देंगे तो भी आपका ये सेटअप रन हो जाएगा। इसके लिए आपको इंटरनेट होना ज़रूरी है। ये देखिए इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा होता है कि फायरवॉल के थ्रू माइक्रोसॉफ्ट का अपडेट अगर ऑफ कर दिया गया है कि विंडोज़ अपडेट ना हो, तो ये आपका सेटअप काम नहीं करेगा, इंस्टॉल नहीं होगा, डाउनलोड नहीं होगा। अगर ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब आपके ऑर्गेनाइजेशन में अपडेट वगैरह बंद नहीं है, अपडेट होता है तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये देखिए यहाँ पे हो रहा है और ये अभी ओपन हो गया है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। एक बार बैच फाइल को डबल क्लिक कर दिए, ओपन कर दिए, फिर उसके बाद अगर इंटरनेट है तो आपका प्रॉपर तरीके से जल्दी हो जाएगा। और ये अगर वाईफाई पे है, आपका लैपटॉप है या डेस्कटॉप है, वाईफाई पे अगर इंटरनेट है थोड़ा स्लो हो जाता है। अगर ईथरनेट लगा रहता है, लैन केबल लगा है तो फिर थोड़ा फास्ट हो जाता है। मैंने वीडियो स्किप किया है, इसमें 10 से 10 मिनट तक जा सकता है, 10 से 15 मिनट लग सकता है। मैंने वीडियो स्किप कर दिया है, इसके लिए ऐसा हुआ। और यहाँ पे हो गया, इंस्टॉल हो गया है और इसको क्लोज कर सकते हैं। जो मैंने ऑप्शन बताया था एक आपको डिसेबल करने के लिए कॉन्फ़िग फाइल में, अगर वो किए रहेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं तो बीजीओ होगा, प्रोजेक्ट होगा या और कोई ऑफिस रहेगा तो अनइंस्टॉल हो जाएगा। और जिस तरीके का मैं कॉन्फ़िग फाइल को क्रिएट किया, कस्टमाइज़ किया, अगर उस तरीके का करते हैं तो आप लोग का कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई भी एप्लीकेशन अनइंस्टॉल नहीं होगा। यहाँ पे देख लेते हैं कि इंस्टॉल हुआ कि नहीं। यहाँ पे एक्सेल को हम लोग ओपन करेंगे। यहाँ पे प्रोफेशनल प्लस 2021 को हमने इंस्टॉल किया है। ये देखिए ओपन करने के बाद आपके पास ये देखिए activation फेल्ड करके आ रहा है। इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद अभी दिखाता हूँ, यहाँ पे फाइल पे क्लिक करके आप लोग वहाँ पे product key एंटर कर सकते हैं। इसको एक्सेप्ट करेंगे, ऐसा कुछ आया तो एक्सेप्ट कर लेंगे, नेक्स्ट कर देंगे और फिर कुछ भी आप सेलेक्ट करके एक्सेप्ट कर लेंगे, डन। और फिर उसके बाद यहाँ पे फाइल जो है, ये देखिए फाइल यहाँ पे है, फाइल पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद अगर अकाउंट्स का ऑप्शन मिल रहा है तो ठीक है, नहीं तो मोर पे क्लिक करके अकाउंट्स क्लिक करेंगे। ये देखिए Microsoft Office LTSC Professional Plus 2021 है। यहाँ पे चेंज product key करके आ रहा है। आपके पास अगर product key है तो इंटर कर सकते हैं। जैसे कि मैं स्टार्टिंग में भी बताया था, ये वीडियो, ये MS office free नहीं है, जैसे कि आजकल यूट्यूब पे दे रहे हैं कि फ्री फ्री फ्री, तो मैं फ्री नहीं बता रहा हूँ। तो ये वीडियो मैं इसके लिए बता रहा हूँ क्योंकि 2-3 बार मेरे को भी प्रॉब्लम आ गया, एक एक हफ्ते लग गए मेरे को, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो अभी मुझे पता चल गया है कि किस तरीके से वॉल्यूम लाइसेंस को इंस्टॉल करते हैं, सेटअप फाइल किस तरीके का download करते हैं। बीजीओ हुआ, प्रोजेक्ट हुआ, MS office हुआ, कोई भी हुआ, वॉल्यूम लाइसेंस है अगर आपके पास तो कर सकते हैं इस तरीके से। ओके, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.